अजय को अजय को अजय को अजय को मैं पिछले 15 सालों से कम्पूटर साइंस में टीचिंग के शोबे से वाबस्ता हूँ और पाकिस्तान की मुख्तिफ यूनिवस्टिय में पढ़ाता रहा हूँ वीडियो के ब्लैटफॉर्म से जिस सब्ज़क को मैं आपको पढ़ाऊंगा वो है डाटबेस मैंजमेंट सिस्टम हमारे आज के लेक्चर का हमारी आज के गुफ्तगू का जो एक लियाउट है वो यह होगा कि सबसे पहले मैं आपको इस कोर्स के जो जनरल आर्किटेक्चर है इस जो इस कोर्स का जो जनरल स्ट्रक्चर है लियाउट है वो एक्स्प्लेइन करूंगा उसके बाद मैं आप से आज की लेक्चर के बारे में इसको हाइलेट करूँगा कि आज की लेक्चर में हम क्या डिसक्स करना जा रहे हैं और फिर हम आज की लेक्चर को बगायदा शुरू करेंगे मेरी कोशिश ही होगी कि मैं इस लेक्चर को या इस को बलके आपके लिए ज्यादर से ज्यादर इंट्रेस्टिंग और मुफीद बनाओं तो देखते हैं कि आज के हमारे कोर्स का क्या लियाउट है डेटेबेस मेंगमेंट सिस्टम ये कोर्स का नाम है और आज हम इसका पहला लक्चर ज़ह है वो डिसकस करने जा रहे हैं कोर्स अबजेक्टिव्स किसी भी सबजेक्ट को समझने के लिए उस सबजेक्स को समझना जो है वो बहुत जरूरी है बेसिक्स जो हैं वो एक कोर्स की बुनियाद कहलें या उसके बिलिंग ब्लाउस कासा काम करते है जब भी मैं किसी क्लास को पढ़ता हूँ तो मुख्लिफ स्टेजिस पे उसके कोर्ड कॉंसेप्ट्स हैं उनको मैं हमیشہ स्टूरंट्स के सामने पॉइंट आट करता हूं और उसके बारे मैं स्टूरंट्स से यह कहता हूं कै कमज के इसकी हैं यह जु चीज़ है यह जो चीज़ है à यह जो चीज़ है यह आपको बहुत अच्छी तरह समझ להने चाहिए तो जिनको मैं basics कहता हूँ जिनकों building blocks पर कहता हूँ वो ऐसे होते हैं कि वो बार बार एक course के अंदर इस्तमाल हो रहते हैं और मैंने ये experience किया है कि अगर आपको basics clear नहीं है तो आपको subject है जो subject पर पढ़ते हैं कोई भी subject है हर subject के अपनी basics होती हैं तो अगर आपको basics clear नहीं है तो फिर आपको subject भी सही तरह समझ नहीं आएगा क्यों इसलिए कि वो जो basic concepts हैं वो बार बार मुटिफ जोगों पर इस्तमाल होते हैं अब यू कहलें इसकी मिसाल यह है कि अगर मैं कहूं के concept A है concept A अगर जो है वो इस्तमाल होरा है as such in the definition of another concept B now if you are not clear about the concept A then obviously you would have some ambiguity about the concept B and this chain carry all carries on and up to many stages B is used in C, C is used in D, E and F so if you have ambiguity in the basic concepts then most probably you would be not clear about the course that you are studying so whenever I say this is basic I will emphasize on my part I will emphasize on that and I would expect from my students that they should also pay special attention to that concept next is that this course is the different phases of database design and it will guide you through database आप देखेंगे हम पढ़ेंगे कि database को जब हम design करते हैं तो उसके different stages है उसके different steps है और जाहर है कि एक अच्छे design के लिए एक अच्छे final product के लिए आपको उन designs के उन phases से अच्छी तरह से गुजरना होगा और जिन बातों की जो उसकी requirements है हर phase की आपको उन phases को या उन requirements को अच्छी तरह से देखना होगा और अगर आपको वो phases clear है और अगर आपको हर phase की requirements clear है तो इसके आपको फाइदा यह होगा कि यू विल एप ultimately into a good design so we will be studying different design phases of the database design then obviously we will use some database tool some database program यह आप यह कहले है के some DBMS यह two terms मैं यहाँ पर भी इस्तेमाल कर रहा हूँ frequently हो सकता है उनमेंसे बाद आपको इतनी समझना है यह कि लिए clear ना हो तो हम इसको जब मुनासे वक्त पर इनमेंसे हर term को मैं आपको explain करूंगा ताके आपको जब मैं इनका इस्तेमाल करूं तो आपके जहन में होके मेरी इस यह है कि वह डाटाबेस का जो कोर्स है ते एस्टेट इट विध तूल अप तो शच अन एक्स्टंट ताट बिकाम्स अद दए फुरंट इसल्फ तूज़ अधर मैं अपने दाबेस का फ़लान कोर्स पड़ा है आपने इसमें क्या पड़ा है तो बजाए इसके का वह उन र बताएं कि हमने इस कोर्स में यह टॉपिक पड़े हैं इनी चीज़ों को टच किया यह चीज़ हमें समझ आई हैं वो कह देंगे वो किसी टूल का नाम ले देंगे for example को कह देंगे कि हमने इस कोर्स में एक्सेस पड़ा था यह हमने इस कोर्स में औरेकल पड़ा था well this is not the proper approach the thing is the emphasis in the course should be on the theory on the concepts and obviously if you during a course if you exhibit if you explain the concepts using some practical tool that will help the students to understand those concepts in a better way but the thing is कि टूल जो है उसको हमेशा as a supporting support के तूर लिया जाना चाहिए ना कहिए कि टूल इससेल्फ को should be considered as the whole subject no तो इसलिए मैंने इसमें लिखा है कि मैं कोशिश करूँगा कि आपको किसी टूल के साथ familiarize करूँ ताके जो चीज़े हम पढ़ रहे हैं इस कोर्स के अंदर आपको बहतर तरीके से समझा जाएं लेकिन आखर मैंने खास तूर पर इस बात को mention किया है कि इस कोर्स के दूरान हमारा जो emphasis होगा जो मेरा emphasis होगा वो यह है कि जो इस subject की theories है या जो एक database design के जो phases है आप उन से familiarize हो जाएए चलते हैं अब अगली slide की जाने पर इमपॉर्टन्स आफ डिस कोर्स database system जो है वो एक important course है यह computer science के उन courses में से है कि जिनका एक तो यह है कि रियल लाइफ में जिनकी बहुत ज़दा application है जब रियल लाइफ में application है तो उससे होता यह है कि आम आदमी का भी even जो है रोजाना की जिन्दगी में इससे वास्ता पढ़ता रहता है अगरचे आम आदमी को यह जानने के जरूरत नहीं है कि वो database का इस्तेमाल कर रहा है या वो किस database का एकसेस कर रहा है आम आदमी का तो से concern भी नहीं है लेकिन बात यह है कि development के point of view से या use के point of view से यह उन subject में से है कि जो जिनकी जो application है real life में वो काफी ज्यादा है मिसार के तोर भी आप देख लें कि अपनी normal life में अगर आप बैंक्स में जाते हैं बैंक्स में आप कोई transaction करते हैं किसी किसम की उस जगापे underlying जो है वो कोई नहीं की database काम कर रहा है आप अपने billing system को देख लें आप बैंकों में बिल जमा कराने जाते हैं इवन जब आपको ब है वो database के अंदर जा रहा है आप आजाएए even normal stores के उपर stores के उपर जब आप जाके even अपना credit card का इस्तमाल करते हैं आप अपना किसी बैंक की जो ATM जो उसकी cash machine है वहां से cash नकलवा रहे हैं उसके पीछे database इस्तमाल हो रहा है even हम इन applications को तो commercial applications कहते है database की अफादियत database का इस्त तक बढ़ चुका है कि किसी जमाने में या बलकि अब भी जिन applications को हम scientific applications कहते हैं engineering applications कहते हैं उनके अंदर भी जो है अब database का इस्तमाल होता है आपकी scientific जो डाटा आपका generate होता है किसी भी device से या किसी भी experiment के नतीजे में उस data को manage करने के लिए data को store करने के लिए उसको access करने के लिए और उस पे different तरह के बाद रफा analysis भी करने के लिए आपके जो database है वोसमें इसमाल हो रहा है database एक important course है एक तो मेरा को बता दिया जो इसकी reason बताई है और फिर बात यहां कि इसी importance के वज़ा से सुरते हाल यह है कि computer और इससे जो मुतलका कई शुबे हैं कई जो discipline है हमारे if you see the curricula of let's say CS or if you see the curricula of telecom or computer engineering even in many disciplines of engineering तो database है as a subject जो वो शामिल है उसकी वज़ा यह है कि in different disciplines में अगर जो आपके professionals हैं जो students है अगर उनको database का जो इसके concepts के पता हो तो जब अपने practical life में आके वो चाहे अपने ही field में काम करते हो लेकिन चु़के उसमें इसमाल इन्वाल होग इसलिए अगर उनको database का पता है या उसके concepts है तो वो अपने even field के अंदर भी एक बहुतर application जो बना सकेंगे डिजाइन कर सकेंगे इसलिए आज पहले lecture में ही मैं आपको यह emphasize कि database जो है component course है इसलिए आप इसके concepts हैं जो इसके different theories हैं उनको बहुतर तरीके समझे कुशिश करें in order to become a good professional. Now let us come towards the overview of this lecture, what we are going to discuss in this lecture. First of all, I will explain to you the database definition because to have a clear understanding, to have a better understanding of what a database is, that it is very necessary to understand the definition of the database and mind it, it is the first basic towards I will, I am pointing. That is, it means that this is the thing that you should understand and you should always remember. So, anytime if someone asks you what is the definition of a database, you should know it. So, first of all, I will explain to you the definition of the database. Next thing is, I will explain, I will compare the database working or the database approach with the approach that was being used prior to the databases. If you look at database, if you look at database, you can see a little bit or a little bit on this thing, you can write something on the database. Database, which is the file processing environment, which you have mentioned, is not necessary to understand it. So, I will recommend that you can use the file processing environment. So, you can use the file processing environment as much as you can understand it. So, you can understand it. What you can understand in this lecture, is the benefit of the database that the advantages of the database is easy to understand it. This is why, you can understand your amenities and the advantages of the databases, but for the file processing environment, you don't have any time to understand it because it's not important to that. And then on comparison, we will see that the approach of the database, the database, the data processing approach, and the details of its benefits, what are the benefits and the benefits. different definitions of the database. Each one of them is right. आप इन में से कोई एक भी बता दिया आपको किस यह किस समझ आजा जाए तो वो काफी है. जो यह मुख्लिफ definitions हैं इसको समझने के कोशिश को दूरान यह आप यह भी कर सकते हैं. It would be a useful exercise कि आप इन definitions को आपस में relate करनी कोशिश करें. क्योंकि अगर आपको relate करनी कोशिश करेंगे तो इन में से हर एक जो है वो आपको आपको ज़्यादा समझा जाएगी, ज़्यादा clear हो जाएगी. तो पहली definition जिसको मैं personally बहुत like करता हूँ और मैं इसको बलकर recommend करता हूँ अब वो यह है कि a database is a shared collection of logically related data that is stored to meet the requirements of different users of an organization. अब यह definition है, इसमें जो important points हैं उनको मैंने underline किया हूआ है और मैं आपको यह तमाम points हैं इनको बारे बारी explain करूँगा और आखर मैं फिर सबसे पहले चीज़ जो मैं आपको इस definition में explain करूँगा वो है data इस term से आप यकिनन वाकिफ होंगे data को अगर आप data की definition देखे किताबों के अंदर तो आपको generally यहीं मिलेगी कि the raw facts about anything raw facts stored or collected about anything और data जो है उसका तालुक जो है वो सिर्फ computer के साथ ही नहीं है अगर आप even data जो है वो आप paper पे लिख सकते हैं data हो सकता है किसी चीज़ के बारे में आपके जहन के अंदर भी हो तो किसी भी चीज़ के बारे में जो मालुमात हैं जो उसके बारे में facts हैं उस logically related data data के बारे में आपको बता चुको हूँ we simply call them the raw facts about anything second thing जो मैं आपको explain करूँगा वो है what do we mean by logically related data क्योंकि data तो हो गया किसी भी चीज़ के बारे में facts but what do we mean by logically related data उसमें यह है कि when we say data are the facts about anything तो अगर आप किसी भी चीज़ को consider करें मिसाल के तौर पे अगर आप किसी किताब को फर्ज कर लें आप किसी इनसान को देख लें आप किसी electric equipment को देख लें किसी भी चीज़ के बारे में अगर हम data का सोचे लगें तो बहुत सा data जहास के बारे में हम सोच सकते हैं या इकठा कर सकते हैं, बिसाल के तोर पे अगर हम देखते हैं कि हम एक फैक्टरी है, लेट से हम कहते हैं एक आटो मोबिल फैक्टरी है, कारे बनती हैं वहाँ का एक वर्कर है, एक एमपलॉई है, हम उसके बारे में जो है वो डेटा स्टोर करना चाहते हैं, तो अगर आप उस शक्स को बारे में सोच लें, लेट से एक आटो मोबिल फैक्टरी है, कारे बनती हैं वहाँ, वहाँ का कोई एक वर्कर सोच ले, फर्ज करें कि हम वहाँ के जो वर्कर हैं, उनके बारे में डेटा स्टोर करना चाहते हैं, अब किसी एक एमपलॉई के बारे में, किसी एक वर्कर के ब उसकी हाइट, वेट, आँखो कलर, बाल, बालों का कलर, बाल है के नहीं है, कब गिरे, क्यूं गिरे, वगारा वगारा. दे can be so many facts. बदाशा बते अब कठे कर सकते हैं. लेकिस्वाल ये पैदा होता है कि हम ये facts जो है, वो क्यूं कठे कर रहे हैं? हम facts इसलिए कठे कर रहे हैं कि जिस organization में, जिस factory में वो काम कर रहा है, उस वो organization जो है, वो इस worker के बारे में या अपने तमाम workers के बारे में data जो है बा कठा करना चाहति है store करना चाहती है इसको process करना है कोई स्पे काम करना है ठीक है तो अब हमें यह देखना होगा जम ने जो worker के बारे में या जैस चक्स के बारे में इतने सारे fraction की मैंने आपकों Iमिसाल दी है और इसके लब और बहुत सारी मिसारे हो सकती है क्या ये सारे का सारा उसके लिहाद से मिनिक्फुल है क्या ये उसके लिए रिकॉाइड है एक वर्कर जो है वो उसकी हॉबिस क्या है या वो कहां पैदा हुआ था या आप ये कहलें कि उसके जूते का साइज क्या है अगर्चे यह जो fact है कि worker के जूते का size क्या है यह है यह fact तो उसी worker के बारे में लेकिन सवाल यह पिदा होता है क्या factory owner को यह factory को इस fact की जरूरत है उसके सेर पे बाल हैं यह नहीं है यह बी एक fact उसी के बारे में है fine लेकिन क्या यह fact जो है यह factory के लिए useful है उसकी height कितनी है उसका weight कितना है Again we have to think कि क्या factory owner जो है या factory organization है उसके लिए चीज़ useful है उसके लिए किसी काम की है तो this is what is meant by logically related यानि जिस point of view के साथ जिस context के साथ आप database create कर रहे हैं वो organization वो system जिसके लिए काप database बना रहे हैं जिस चीज़ के बारे में data store कर रहे हैं उसके point of view से उस system के point of view से जो चीज़े related हैं आपस में जनी इस employee के बारे में जो जो facts जिनका के आपस में तालुक बनता है इस organization के reference से वो हम store करेंगे मेरा खिया आपको समझ आगे होगी अब तक के हमारा इस से क्या मतलब है के logically related data the relationship between the data about a particular thing this is provided by the point of view the context from which the database is being developed so this is what I mean by logically related data then we say different users of an organization जब आप एक organization की बात करते हैं तो हमारे यहां इसके जो different users ने से हमारी क्या मुराद है इस से मुराद यह है कि एक organization के अंदर जो है वो मुखलिफ सिस्टम काम कर रहे होते हैं अगर आप इसी अपनी factory के example को देख रहे हैं तो इसके अंदर there would be a production system वहां पे sales system भी होगा, वहां पे purchase system भी होगा, वहां पे salary system भी होगा और इसके लाव बेताशे system काम कर रहे होंगे जो हर system के जो users है हर system के जो users है विसाल के तोर पे अगर आप बात करते हैं account system की तो हमारे account section में मुखलिफ लोग हो सकते हैं उस factory के अंदर, इसमें clerk भी हो सकते हैं उसमें कोई admin officer भी हो सकता है उसमें assistant accountant भी हो सकते हैं उसमें accountant भी हैं और अगर जो इसके owners हैं जो इसके managers वगारा हैं उनको भी अगर उसी system का हिसाब बना लें तो वो भी उसके users हैं तो जो account से related लोग हैं वो इसी employee के बारे में हो सकता है कि खास किसम का data या खास किसम के facts जो वो स्टोर करना चाहेंगे लेकिन अगर आप देख रहें कि जो हमारे production वाले हैं, जो production हमारा system है, जो production हमारा section है जो उसके लोग हैं, वो भी इसी के बारे में या मुख्लिफ चीज़ों के बारे में जो है वो उस factory की data store करना चाहेंगे तो जो हमारा एक database design होता है, वो इन different users की, क्योंकि organization तो same है, लेकिन जो उसके दर users हैं या उनको जो user groups कह लें, वो मुख्लिफ हैं, और हर user group की, हर तमाम users की अपने अपने काम के reference से, अपने अपने point of view के reference से different requirements हैं accounts वाले कहते हैं, हमें ये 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 data चाहिए, production वाले कहते हैं, हमें ये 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 data चाहिए, sales वाले कहते हैं, हमें ये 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 data चाहिए, and like that तो जो आपका एक database होगा वो इन तमाम users की requirements के मताब जाब जाएगा इस तरीके से कि हर user जो है उसकी requirement है वो पूरी हो रही होंगी इस definition का जो आखरी हिसा मैं discuss करना चाहूंगा वो है shared collection shared से क्या मराद है जैसा कि मैंने आपसे कहा था कि किसी organization में मुख्लिफ users user groups या sections होते हैं अब जो different user groups हैं ये कई दफ ऐसा होता है कि जिस चीज़ के बारे में ये data store करना चाहते हैं ये data access करना चाहते हैं वो मुश्तरिक होती है common होती मिसाल के तौर पे इस ही अगर आप हमारी factory की example लें तो ये जो employee है इसके बारे में जो है वो account section भी data store करना चाहता है और sales भी और production भी तो जो इनकी data की requirements हैं उन में से कुछ ऐसी होंगी के जो 2 में 3 में ये सब system में common हैं और कुछ ऐसी होंगी के जो उसी system के ओपर के लिए specific हैं तो जब हम कहते है shared shared से मराद ये भी है कि जो उसमें common आपको data चाहिए जो के different sections को ये different user groups को चाहिए बजाए इसके कि इसको आप repeat करें क्यूंकि अगर उसको repeat करते हैं same data को तो उसके मुखलिफ नुक्सानात हो सकते हैं वो नुक्सानात जो है वो हम आगे जब हम पढ़ेंगे file processing environment उसमें मैं आपको explain करूंगा कि data को उस तरीके से duplicate करने के क्या नुक्सानात हो सकते हैं तो जब हम database की बात करते हैं तो database के अंदर जो data आपको common है different user groups के दरम्यान उसको अपस में आप share करते हैं तो अब इस तरह हमने जो definition के मुखलिफ हिस्से थे उनको हमने अलग अलग discuss कर लिया अब एक दफा में फिर जो है वो repeat करता हूं पूरी definition को और आप इन तमाम जो हमने इसमें जो इसके parts हमें डिसकस की हैं आप हर एक चीज को जहन में लाएं और फिर देखें के आपके जहन में जो है वो एक picture जो है database की वो क्या बनती है तो I repeat a database is a shared collection of logically related data that is stored to meet the requirements of different user groups of an organization I hope it is now clear to you let's move to the second definition well this is another very popular definition that you may find in different books वो यह है के a database is self describing collection of integrated records अब इसमें दो बाते हैं फिर जो है वो थोड़ी सी technical आगे हैं जिनको आपको सब्वेना चाहिए के what is meant by self describing self describing से मराद यह है के database के अंदर जो आपने data store किया हुआ है इसमें महस वो data ही store नहीं है बलके साथ ही इस data की जो structure है जो उस data की definition है जो उस data के बारे में मुक्तलिफ जो उस पर चेक्स लगए हुए है वो भी store होते हैं इसका मतलब यह हुआ कि आपको database के अंदर और उसको हम आम जुबान में जो है वो या database की जुबान में हम उसको schema या meta data कहते हैं इसके बारे में हम बाद में तफसील से बात करेंगे लेकिन अभी just ताकि आप एक चीज से familiar हो जाएं वो यह है कि database के अंदर सिर्फ data ही नहीं होगा बलके data के साथ साथ जो उसका structure है वो भी साथ ही आपको मिलेगा और वो भी database का part ही है तो इस लिहाँ से आपको यह दूने जिसमें कठी मिलती हैं और साथ ही है कि integrated records इंटेगर्ट इस सेंस में है कि records जो हैं वो आपस में link होते हैं यानि आप कई दफ़ा ऐसा होगा कि आप जब एक record को देखेंगे तो उस record को समझने के लिए या उस record को पुरी तरह उसका मतलब जानने के लिए आपको एक और record को देखना पड़ेगा बिसाल के तोर पे फर्ज करें कि अगर आपने एक employee का data जो है वस्टोर किया हुआ है उसमें आपने कहा हुआ है कि उस employee के बारे में एक data है कि department जब आप उस attribute को देखें उस की value को देखें तो वहां लिखावा लेट से D005 अब हो सकता है कि आपको ये ना पता चले कि D005 क्य चीज है क्योंकि D005 बेसिकली एक department का code है अब इस code के against है या इस code से मुराद कौन सा department है इसके लिए आपको जो है वो refer करना पड़ेगा department के records को department के data को ठीक इसी जरह हो सकता है कि department के जब department के data को देखें department के record को देखें तो D005 में लिखा हुआ है let's say sales fine लेकिन साथ ही उसक अंदर एक और attribute लिखा हुआ है जिसमें लिखा है manager और manager के अंदर जो data लिखा हुआ है जो fact पड़ा हुआ है उसमें लिखा हुआ है कि E0247 हो सकता है कि इससे आपको समझ ना आ है कि इससे कौन सा employee हमारी मुराद है तो इसको जाने के लिए आपको हो सकता है दुबारा जो ह आपको employee का पाज़ जाएगा यह कौन सा employee है इसी तरह जो मुस्लिफ files है वो आपस में link होंगी और यह सब मिलके जो है वो एक database बनेगा तो again our second definition के a database is a self-describing collection of integrated records I hope कि आप को यह समझ आ गई होगी अब चलते हैं 30 definition की तरफ इसमें यह है कि a database models a particular real world system in the computer in the form of data again यह चीज़ भी यह भी बहुत एक अच्छी definition है और यह अगर आपको समझ आ जाजाए तो आपको बाकी definition भी समझ आ जाएंगी और database की जो functionality जिसका रोल है वो भी आपको काफी हद तक clear होगा हमारी normal life में यह जिसको हम real world कहते हैं computer world में computer की language में उसमें आपका वास जाएंगा होता है उनको हम real world system कहते हैं विसाल के तोर पे आप कोछीज खरिदने चाले जाते हैं वहां का एक आप कहें के store का sales system है आप bank में कोई पैसे जमा करवाने जाते हैं तो यह एक bank का आप कहें के cash handling system है या उसका transaction handling system है आप जाते हैं किसी PIA से फर्स करें किसी आप flight क टिकेट लिने जा रहे हैं तो वो उनका reservation system है यह system वो है कि जो real world में काम कर रहे हैं इसमें मुखलिफ लोग involved हैं इसमें मुखलिफ operations involved हैं बिसाल के तोर पे अगर हम देखें आप bank से पैसे निकलवाने जाते हैं उसमें क्या है कि उसमें लोग कौन कौन से involved हैं आप as a customer जो आपके पास जो operator window पे बैठे हुई है वो as an employee उसके बाद अगर फर्ज करें कि आपने उनको check दिया तो वो एक आपके पास again एक form है या एक item involved हो गया उसमें उन्होंने आपको उस पे processing करने के बाद आपको जो cash दिया उसमें cash involved हो गया यह वो सब चीजे हैं कि जो एक real world system में practically, physically involved हैं अब अगर हम इसी system को यह जो हमारा एक banking system था इसको अगर हम चाहें कि हमें इसका database बनाएं डाबेस क्यों बनाएं यह अपनी जग अलग सवाल है इसकी अपनी reasons या वो हम बाद जब discuss करेंगे कि why is an organization would like to transform its manual system and existing system into a computer right system उसका यह है कि जब आप इसको transform करना चाहेंग तो वो लोग वो चीजें वो items वो operations जो के एक real world system में physically practically involved थे आप उन सब को तमाम चीजों को और तमाम operations को उनको आप represent करेंगे उनको model करेंगे computer के अंदर in the form of data in the form of signals let's say अब यह है कि यह बाद जहें में रुखिएगा कि यह सिर्फ जो है इसकी चीजें यह इसकी operations जो हैं सिर्फ वो ही वहाँ पर transfer नहीं होंगे बलकि वो तमाम rules वो तमाम constraints जो हैं जो कि एक real world system में किसी भी जगा पे apply होते हैं आपको वो भी show करने होंगे अगर आप यह तमाम का तमाम system in its entirety अगर आप वहाँ पर represent नहीं करते हैं तो आपका जो database system है यह जो database design है वो एक proper design एक सही design नहीं होगा मिसाल के तोर पे आप banking system में अगर आप देखते हैं आपने कहा ठीक है हमने customer को data में represent कर दिया data किश फॉर्म में हमने check को as a entity show कर दिया हमने cash को show कर लिया हमने जो अदर से employee था उसको show कर लिया लेकिन आप देखेंगे जो वहां पर constraints हैं जो rules है वहां उस system के हमें उनको भी implement करना है मसलन अब आपका banking का एक rule यह है कि आपका जितना balance है अपने account के अंदर आप उससे ज़्यदा पैसे जो है बैंक से नहीं निकलवा सकते अब यह एक rule है बैंक का और यह understood है कि इस ने implement हो होने है तो जब real life में अगर यह rule हमारे पास मौझूद है और आपकी जो system है जो आपका banking system है उसमें यह rule जो है enforce हो रहा है उसमें implement हो रहा है तो जब आप इस system को database के शकल में represent करेंगे तो इस rule को भी वहां पर enforce होना चाहिए यह नहीं आपका जो balance है आपका जो balance जो कि वहां आप मौझूद है bank के अंदर वो जो data के शकल में यहां represent हो रहा है जब आप कोई वहां से withdrawal करना चाहें तो आपका जो database system है वह भी आपको वही उसी तरीके से constraint करें कि जितना आपका balance है उससे जएधा वह आपको transaction ना करने दे तो हम अपनी definition को अगर देखें कि database models a particular real world system in the computer in the form of data or mind it यहां फिर कहा particular real world system क्यूं कि आप तमाम system हैं अगर उनको एक तरह का suppose नहीं कर सकते मिसाल के अगर आप banking system की बात करते हैं तो आप यह नहीं कहेंगे के banking system no there could be difference among different banking systems मिसाल के तरप अगर हमारे मुल्क में ही मुख्लिफ banks हैं हो सकता है एक banks के rule कुछ और हों दूसरे bank के कुछ rule और हों यह अलग बात है कि उसमें ज्यादा दर चीज़े common होंगी लेकिन still अगर minor difference भी उसमें है तो वह आपको अपने जो database system आप design करेंगे जो model करेंगे उसके अ design a database system आपको वही system study करना होगा जो के जिस system को कि आप इसकर करने जा रहे हैं उसी system को यानि अगर अगर फर्स करें कि आपने तीन banks का पहले से database जो वह बनाया हुआ है आपने design किया हुआ है तो अगर आपसे को चौतर bank कहेंगा तो आप यह नहीं कहेंगे कि ठीक है जो मैंने पहले बनाया है वही जो है ना वह implement कर देता हूँ ऐसा most of the time नहीं होता आपको जो पुराना experience है similar type databases बनाने का वह help तो कर सकता है करेगा बलके करता है क्या आप नई application जो है जो नए system है वह ज़एदा आसानी के साथ ज़एदा तेजी के साथ बना सकते हैं लेकिन still you have to study that particular system for which now you are going to design your database system अभी तक हमने तीन definitions देखी है database system की मैं आप student से यही दुबारा चाहूँगा कि वो इन पर गौर करें इन से जो मुतलका literature उसको पढ़ें और इनको समझने कोशिश करें क्योंकि इन definition की जो बहतर understanding है वो आपको जो है ना पूरे course के दुरान जा वो help करेगी जो आप देख रहे हैं इसमें आपको जो अभी तक हमने definitions पढ़ी है उनको diagrammatically दिखाने की कोशिश की गई है इसमें आप देख रहे होंगे के हमारे पास यहां पर एक organization के मुखलिफ section या मुखलिफ department दिखाए गए है इसमें जैसे आप देख रहे हैं management marketing manufacturing accounting जो नीचे से आप यह समय लीजिए के वो different applications जो है वो in different departments की वो show की जा रही है या आप उनको in lower blocks हैं इनको आप यह भी समझ सकते हैं के यह मुखलिफ users हैं जो के users हैं या user groups हैं जो के in department से जो है वो data को access कर रहे हैं और अब यहां पर देख रहे हैं के database को as a single thing as a single place जो है वो show किया गया है इसका मतलब यही है कि एक तो बात यह है कि तमाम organization का जो data है वो एक ही जगा पड़ा हुआ है और दुसरी बात यह है कि वो as a single thing or it is being shared तो यह concept जो है वो आपको इस slide के अंदर जो है वो दिखा जा रहे हैं और इनकी जो further explanation है वो आगी होगी आगे चलते हैं इस slide में हम थोड इसका माल शुरू हुआ कम्प्यूटर इजाद हुआ उस वक्त जो कम्प्यूटर इस्तमाल करने का में जो idea था जो इसका main use था वो था computational purposes के लिए यानि scientific या engineering applications के लिए क्योंके computer को शुरू में एक computing device के तोर पे लिया गया इनिशली जब computer को program किया गया उसके लिए पहले machine language फिर assembly language और जब high level languages का concept आया तो अस वक्त फोटरेंट जैसी language जो है वो बनी और लोगों ने इसको engineering या scientific applications के लिए calculations के लिए इस्तमाल किया बाद में ये जुरूत महसूस हुई कि जो commercial applications हैं उनके लिए भी computer को इस्तमाल किया जाना चाहिए commercial applications से हमारी क्या मुराद है commercial applications से हमारी मुराद ये है कि वो applications जिसमें ज़्यादा calculations ये computation involved नहीं है बलके उन में ज़्यादा जो activity परफॉर्म होती है वो है data processing data processing से क्या मुराद है कि जिसमें ज़्यादा activity ये ही है कि data को आप मुखलिफ devices से read करें उसको store करें और बाद में minor C calculations या computation के बाद उनको different format में चाहे तो monitor के ओपर चाहे तो paper के ओपर आप उसका output लें इस तरह की environment को generally कहा जाता है कि ये data processing environment है तो जिस वक्त ये ख्याल आया जिस वक्त ये ज़्यादा महसूस की गई कि computer को commercial applications में भी इस्तमाल किया जाना चाहिए तो फिर ऐसी languages जो हैं वो इस्तमाल शूरू होना हुई जो के इस तरह की environment को suit करते थी और COBOL इस सिलसले में एक बड़ी मशूर language है जो के काफी अर्सा तक और बलके अब भी किसी हद तक जो है वो इस्तमाल हो रही है वो environment जिस की मैं बात कर रहा हूँ कि जब computer commercial applications में इस्तमाल होना शुरू हुआ उसे हम कहते हैं file processing system या file processing environment so what do we mean by file processing system या environment and what are the major characteristics of this environment file processing system or environment is a collection of programs that performs services for the end users such as production of reports ये एक बहुत वेक सी बहुत जनल सी देफिनिशन है कि जो के हो सकता है database के आपर भी applicable हो लेकिन जो file processing system या file processing environment की major characteristics थी वो आपको अगली slide पर नज़र आएंगी इस slide में देखिए कि इसमें एक organization और इसमें जो organization target की गई है इस slide के अंदर वो हमारा किसी भी university का system है या किसी भी academic institute का system है इसमें देखें कि different जो हैं वो system या users जो है वो data process कर रहे हैं या data processing कर रहे है इसमें दिखाया गया है कि एक हमारे पास हमारा library system है जो के जाहर है किसी भी education institute में exist करता है या कर सकता है इसी तरह वहां का examination system है और इसी तरह वहां का registration system है इस तरह और systems की example भी हो सकती है जब हम इस तरह के systems को handle करते हैं या handle किया गया with the file processing approach या file processing system approach उसमें ये था कि हर system जो है आपका library examination या registration हर system अलहदा अलहदा अपना data भी maintain करता था और वो program जो कि इस data को process करते हैं process से मराद है बढ़ते हैं, store करते हैं, माइनर सी calculation करते हैं, उसको screen पे या printer पे भीजते हैं ये तमाम हमारे processing programs हैं तो data और वो program जो कि इस data को process करते हैं हर system के अलग-अलग होते हैं इसका मतलब है कि हर system जो है उसके अपने application programs है और अपना ही data है जैसा कि आप यहां पर देख रहे हैं कि library system है, examination system है, registration system है, हर system के अपने program अपना data This was a major feature of the file processing environment यानि इस चीज़ को जो हम describe करते हैं वो यूं करते हैं कि इसे हम कहेंगे इस इस data program interdependence यानि प्रोग्राम और डेटा चुके एक ठीक कंसिडर होते हैं तो वो एक दूसरे पर depend करते हैं अब इसके जो हैं वो मुख्लिफ इस approach के या इस style के मुख्लिफ जो इसके वो लुक्सानात हैं पहली बात तो यह है कि चुक्के program और data एक दूसरे पर depend करते हैं एक ठीक consider होते हैं इसलिए अगर आपको किसी एक में change करनी है मिसाल के तोर पे आपको सिर्फ data में change करनी है या आपको सिर्फ program में कोई change करनी है तो उससे आपको दोनों में change करनी पड़ेगी या दोनों को दूबारा से consider करना पड़ेगा क्योंकि वो दोनों एक दूसरे पर depend करते हैं मिसाल के तोर पे हम यह कहते हैं कि हमने हमारे library system में हमने books के बारे में कुछ information जो है वो store की हुई थी कुछ data store किया हुई था मिसाल के तोर पे हमने कहा कि book के बारे में book का जो accession number है book का title है उसका author है उसका उसकी price है यह सब चीज़े हमने store की हुई थी एक file के अंदर और मुख्लिप program थे जो के इस data के मुख्लिफ parts को इस्तिमाल करते थे अब फर्स कीजिए कि आपने इस data के उपर आपने 10 प्रोग्राम लिखे हुए जो के इस data को इस्तिमाल करते हैं अब अगर आपने कल कोई एक जरूरत महसूस हुई कि हम इसमें एक और attribute या एक और field या एक और इसकी property जो बुक की है वो add कर लेते हैं कि इस change से आपके तमाम program चाहे उनका इस change से ब्राहरास कोई तालुक हो या ना हो वो सब के सब effect होंगे एक और जो drawback था इस files processing system environment का वो था duplication of data आपके सामने जो मैंने अभी तीन सिस्टम्स का नाम लिया है किसी भी तालीमिदारे का उनके तीन सिस्टम्स हैं library system, exam system और registration system इन तीन सिस्टम्स के reference से एक ही चीज़ फर्च कीज़े स्टूड़न्ट के बारे में यहां आपके सामने slide के ओपर मुखलिफ data दिखाया गया है जो के इन सिस्टम्स में जरूरत पढ़ सकता है निसाल के तौर पे library system में हमें चाहिए registration number, student का नाम, उसका father name, book issued और fine इस तरह अगर आप exam system को देखें उसमे registration number, name, address, class, semester और grade और इसी तरह से तीसरा हमारे पास registration system है जिसमें इसी तरह से student के बारे में मुखलिफ उसके properties हैं या attributes हैं अब file processing environment में चुँके वहां पे data sharing का concept नहीं था तो problem उसमें यह होता था कि आप वो data जो के मुखलिफ system same इस्तमाल कर रहे हैं वो हर system के लिए अलग अलग store हो रहा है that is called duplication of data अब इसका एक नुकसान तो यह है कि आप अपनी जो storage है उसको waste कर रहे हैं यह तो इसका obvious नुकसान है लेकिन जो दूसरा नुकसान है जो के एक लिहाद से ज़्यादा खतरनाक है वो यह है कि this phenomenon is open to inconsistency it can cause inconsistency anytime कैसे लेकि मिसाल के तोर पे एक student है उसका अगर आप address देखें उसका address जो है वो इस्तेमाल हो रहा है registration system के अंदर भी और exam system के अंदर भी फर्स कीजिए कि वो एक student का जो address है वो change हो जाता है उन्होंने घर तबदिल कर लिया अब उसने इस change की जो इतला थी वो फर्स करें दे दी registration system को अगर जो हमारा registration system है वो इस information को या इस change को convey ना कर सके बाकि सिस्टम्स तक क्योंकि ये भी हो सकता है कि उन्हें इसका इल्म ही ना हो कि ये जो property है ये attribute है ये और किस किस जगह पर इस्तेमाल हो रहा है या अगर फर्स के ने पता भी हो वो convey ना कर सके या convey कर भी दिया तो हो सकता है कि जिस ने इस change को वहां पर represent करना था वो ना कर सका इस से क्या होगा इस से होगा ये कि आपके एक ही organization के अंदर एक ही चीज़ के बारे में दो मुख्लिफ जगहों पे मुख्लिफ data store है एक system के मताबक जो student है वो रह रहा है दहौर में और हो सकता है कि दुसे system के मताबक वो रह रहा हो शादरा में तो ये जो change है जो इस तरह की जो environment है जो situation है वो जो है उसे हम कहते हैं कि वो inconsistency को या incorrect जो है वो data को बना देती है कि जो जब data जो है वो आपस में match ना कर रहा हो जब data जो है वो गज़सर को support ना कर रहा हो जा इसे हम ये कहेंगे जब data consistent ना हो और ये जो चीज है ये क्यों है यहां पर वो इसलिए है कि हर system जो है वो अपने program को और data को independently अलग से consider करता है there was no sharing इसके वरक्स अगर आप इस slide के ओपर देखें तो इन ही तीन system को हमने एक जो database approach है उसके तहत दिखाया हुआ है इसमें अगर आप देखें तो system वही तीन है library system, examination system और registration system यह जो टॉप पे blocks हैं आप यह समझ लें कि यह इसके different users हैं इन मुखलिफ systems के जो के हमारे जो application programs हैं जो programs हैं इन systems के अपने अपने उनको इस्तमाल कर रहे हैं और इन तीनो systems के जो program हैं वो interact कर रहे हैं वो उनका तालुक है या वो communicate कर रहे हैं किसके साथ? database management system के साथ, software है, tool है, जिसके बारे में हम बात में बात करेंगे और जो फिर आपका database management system है, वो जो है, वो underlying वहाँ पे database है जिससे के data को store करना और वहाँ से उठाना पढ़ना, वो database management system का काम है और आप ये देख रहे हैं कि तमाम systems के बारे में जो data है, वो एक जगा store है, इससे जो हमें मुखलिफ advantages हैं, वो हासल होते हैं विसाल के तोर पे data sharing, यानि जो data आपके पास common है मुखलिफ systems में अगर आप उनको बजाए, आप repeatedly store करने के you are storing it just once, ठीक है advantage क्या है इसका, advantage एक तो straight away है कि आपको जो storage आपकी जो है वो आपकी जाहर नहीं जा रही बलके आप उसको, चुक्कि आप data duplicate नहीं कर रहे है, यहां पर एक शाहिद आपके जहन में यह सवाल पैदा आए कि जो मुखलिफ systems हैं, उन्हें इतराज हो सकता है, या जो different system के users हैं वो अगर इस पे कोई इतराज कर सकें, तो उसका जवाब यह है कि जो आपके users है systems के उनको यह बात जानने की जरूरत ही नहीं है कि data जो है वो share हो रहा है, या जो data वो access कर रहे हैं उन में से कौन सा ऐसा हिस्सा है कि जो के बाकी भी access कर रहे हैं और कौन सा ऐसा है कि जो के सिर्फ वो ही access कर रहे हैं बलके इस सारे system की beauty यह है कि एक system के users हैं उनको दूसरे system की even existence का भी नहीं पता नहीं होगा Because they do not need to know it in order to do their work So, हर user यही समझेगा कि database जो data stored है वो ही stored है जो के उसके लिए required है जो उसको चाहिए और उसी शकल में उसी form में उसी format में store है इस format में वो data को देख रहा है जबके यह जो बात है कि data share हो रहा है This is only known to the designer which we have designed किया and now it is being managed by the DBMS तो यह तो इसका एक फाइदा हो गया यह जो database approach है वो it provides you the data sharing दूसरी बात जो हम पहले file system environment के reference में पढ़ चुके थे कि program और data जो है वो एक दूसरे पर depend करते हैं वो एकठे कस्रीड होते हैं तो database approach के अंदर एक यह भी फाइदा आया कि अब जो है आपके program और data जो है वो अलग अलग consider होते हैं not they are independent of each other obviously इसका सबसे बड़ा फाइदा क्या है इसका सबसे बड़ा फाइदा यह है कि अगर आप किसी एक में change करते हैं data में कुछ change करते हैं या आप किसी program में change करते हैं तो जो दूसरा है वो unnecessarily effect नहीं होगा and mind it I am emphasizing on unnecessarily यानि data की change का program पे effect हो तो सकता है लेकिन उनहीं पे होगा जिस पे होना चाहिए जिनको हम avoid नहीं कर सकते जबकि पहले file system या file processing environment में क्या होता था कि आया उस change से किसी program का तालुक हो या ना हो effect उस पे होना ही होना है तो database approach ने आपको जो advantage दिया वो यह दिया एक advantage था वो यह भी है कि आपके program और data जो है वो एक दूसरे से independent है एक और advantage जो database approach का है वो है controlled redundancy जो redundancy है उसको हम आसान अलफाज में duplication भी कह सकते है तो database approach है वो duplication को बिलकुल खत्म नहीं करती mind it लेकिन यह है कि वो controlled है controlled से क्या मराद है कि वो उतनी है यह वहां पर है जहां पर के हम चाहते हैं जहां पर जरूरी है हम से मराद है designer यह जो उसका developer है तो यह भी है इसमें इसका advantage हो गया कि unnecessarily आपको चीजों को जो है वो duplicate नहीं करना पड़ता better data integrity इससे मुराद यह है कि आपको data का अपस में जो link है उसको आप नहायत अच्छे तरीके से नहायत असानी से establish कर सकते हैं और बलके जो database management system है वो आपकी help करता है data integrity को maintain करने के लिए इस यह जो data integrity का जो topic है यह बहुत अहम है और इसको हम जब relational data model पढ़ेंगे उसमें मजीद detail के साथ पढ़ेंगे इसके साथ मैं आज के पहले lecture को wind up करूंगा इस lecture में हमने अपने course के objective को study किया कि हमारे इस course का objective क्या है और उसके बाद हमारे जो आज के lecture था उसने का focus किया है mainly database की definition को explain करने के लिए और उसके बाद हम थोड़ा सा file processing environment को touch करने के बाद हमने जो database approach के advantages हैं उनको discuss करना शुरू किया था अभी तक हमने चार advantages उसके discuss किये हैं इसके कुछ मजीद advantages और कुछ disadvantages जो हैं वो हम अपने आइंदा के lecture में discuss करेंगे मैं आपसे जाज़ चाहूंगा खुदा आफेज कर दो झाल झाल